हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संपत कुमार। आज की इस वीडियो हम लोग बात करेंगे, यदि आप ज़मीन खरीदने के लिए आप किसी को पैसा देते हैं और वो आदमी ज़मीन नहीं लिखता है, ऐसे परिस्थिति में यदि आप पैसा वापस चाहते हैं यानी पैसा रिफंड चाहते हैं तो आप पैसा रिफंड कैसे करवा सकते हैं। यहाँ पर मैं दो प्रोसेस का बात करूँगा। यदि आपने पैसा दिया है और एग्रीमेंट करवा लिया है, यानी कि आप जो पैसा दिए हैं उसका यदि लिखित प्रूफ है आपके पास, तब कैसे पैसा वापस होगा। साथ ही साथ यदि आपने पैसा दे दिए हैं विश्वास पे और किसी भी प्रकार का न तो कोई एग्रीमेंट करवाए और पैसा देते समय कोई भी लिखा पढ़ी नहीं हुआ है, तो ऐसे परिस्थिति में आप उससे पैसा कैसे वापस पा सकते हैं, इसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे। ये वीडियो बनाने के लिए मेरा ही एक सब्सक्राइबर सोनू मिश्रा जी ने कहा है, उसी का कहने पर मैं ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। यदि आपके पास भी कोई ऐसा प्रश्न हो जो प्रश्न पे मुझे वीडियो बनाना चाहिए तो आप निश्चित रूप से इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कीजिए, मैं आपका प्रश्न पे बहुत जल्द से जल्द वीडियो लाने का प्रयास करूंगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं, यदि आप किसी व्यक्ति को ज़मीन खरीदने के लिए पैसा दिए हैं और पैसा आप रिफंड चाहते हैं तो ऐसी परिस्थिति में आप क्या कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ दो कारण हो सकता है। यदि वो व्यक्ति जिसको आपने पैसा दिया है वो यदि ज़मीन लिखने से मुकर रहा है, ज़मीन आपको नहीं दे रहा है, तो ऐसे परिस्थिति में आप पैसा वापस कर सकते हैं। या फिर आपने ज़मीन खरीदने के लिए पैसा पे कर दिया और आपका मन बदल गया और आप चाहते हैं कि आप ज़मीन नहीं खरीदे, तो ऐसे भी परिस्थिति में पैसा आप वापस कर सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा कि यदि आपने ज़मीन खरीदने के लिए उसको पैसा दे दिए और पैसा आप रिफंड पा रहे हैं, आपका मन बदल गया, आप ज़मीन खरीदना नहीं चाहते हैं, तो ऐसे परिस्थिति में आप प्रेमपूर्वक ही ले सकते हैं, कानूनी कार्रवाई करके नहीं ले सकते हैं। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं। यदि मान लेते हैं कि आपने पैसा ज़मींदार को दिया ज़मीन खरीदने के लिए और वो व्यक्ति रजिस्ट्री नहीं कर रहा है, तो ऐसे भी परिस्थिति में आप उससे पैसा वो वसूल कर सकते हैं। तो यहाँ दो कंडीशन लागू हो सकता है। पहला तो ये हो सकता है कि आपके पास एग्रीमेंट या फिर लिखा पढ़ी करके आपने पैसा दिया, और दूसरा है कि मौखिक दिए। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि यदि आपने पैसा एग्रीमेंट करके दिए हैं या फिर सादे पेपर पे ही नॉर्मली उसे लिखवा लिए कि आपने पैसा उसे दे रहे हैं, तो ऐसी परिस्थिति में वो पैसा कैसे वापस होगा। यदि ज़मीन मालिक आपको ज़मीन नहीं लिखना चाहता है तो ऐसी परिस्थिति में यदि आप पैसा वापस चाहते हैं तो उसको एक लीगल नोटिस आप भेज सकते हैं। लीगल नोटिस में इस बात का उल्लेख करेंगे आप कि आप या तो ज़मीन लिखें या फिर पैसा वापस कर दें, और उसको पंद्रह दिन का समय दे देंगे। हालांकि लीगल नोटिस कैसे तैयार किया जाएगा इस विषय पर मैं पहले वीडियो बना दिया है, आप मेरा प्रीवियस वीडियो को जाके देख सकते हैं। लीगल नोटिस तैयार करना बहुत आसान है, आप खुद से भी अपने से भी लीगल नोटिस को तैयार कर सकते हैं। इससे पहले मैंने इस टॉपिक पर डिटेल वीडियो बना के अपलोड किया है, आप उस वीडियो को देख लेंगे तो आपको हर चीज़ समझ में आ जाएगा। यदि आप लीगल नोटिस भेज देते हैं, इसके पश्चात भी आपको पैसा पंद्रह दिन के अंदर रिफंड नहीं करता है, तो ऐसी परिस्थिति में आपको सीपीसी का ऑर्डर थर्टी नाइन का रूल वन एंड टू के तहत सिविल कोर्ट में उस व्यक्ति के ऊपर परिवाद दायर करना होगा। साथ ही साथ उसमें स्टे ऑर्डर भी लग जाएगा। स्टे ऑर्डर लग जाने के बाद वो व्यक्ति न तो उस ज़मीन को बेच सकता है, न ही उस प्रॉपर्टी पर किसी भी प्रकार का कोई बदलाव कर सकता है। तो आपको ये लाभ मिल सकता है वहाँ। साथ ही साथ यदि आप सिविल कोर्ट जाएंगे तो यहाँ आपको दोगुना पैसा आपको रिफंड करवाया जाएगा। यानी कि आपने यदि मान लेते कोई प्रॉपर्टी खरीदने के लिए पाँच लाख रुपया पे किए हैं तो आपको दस लाख वापस किया जाएगा। साथ ही साथ आप कोर्ट में ये भी बात कर सकते हैं कि हमको पैसा नहीं, हमको ज़मीन ही चाहिए, क्योंकि मैंने जो पैसा व्यवस्था किया था वो काफ़ी मशक्क़त के बाद पैसा व्यवस्था किया। साथ ही साथ यदि आप उस पैसा जो प्रॉपर्टी ओनर को दिए उस पैसा की व्यवस्था करने में यदि आप कोई महंगा प्रॉपर्टी को बेच दिए या फिर और कोई महत्वपूर्ण जगह से पैसा वो ला के दिए या फिर आपने कर्ज पे उठाए हैं, तो ये बात का आप वहाँ जिक्र कर सकते हैं कि यदि आपको वो ज़मीन नहीं होता है तो आप भारी नुकसान में फंस सकते हैं। तो कोर्ट का आपको ये बात बताना होगा। जैसे आप सिविल कोर्ट में परिवाद दायर करेंगे उस व्यक्ति के ऊपर, तो दोनों व्यक्ति को वहाँ उपस्थित होकर अपना स्पष्टीकरण देने को कहेगा, तो आप वहाँ पे ये अपना पक्ष में ये बात रख सकते हैं। दूसरा पॉइंट है कि यदि एग्रीमेंट वो व्यक्ति किया है और पैसा देने से मुकर रहा है तो यहाँ पर धोखाधड़ी वो कर रहा है आपके साथ, यानी फर्जीवाड़ा कर रहा है, तो आईपीसी का सेक्शन 420 का जो मुकदमा होता है ये धोखाधड़ी और फ्रॉड से संबंधित होता है। धोखाधड़ी का एफआईआर उस व्यक्ति पर पुलिस स्टेशन में कर सकते हैं। यदि पुलिस स्टेशन में आपका एफआईआर नहीं लेता है तो ऐसी परिस्थिति में आप डायरेक्ट कोर्ट से उस व्यक्ति के ऊपर मुकदमा दर्ज कर सकते हैं। आपको बता दें कि आईपीसी का सेक्शन 420 में सात साल तक का सजा का प्रावधान किया गया है। साथ ही साथ यह गंभीर प्रवृत्ति के अपराध की श्रेणी में इसे रखा गया है, यानी कि आप जैसे पुलिस स्टेशन में उस व्यक्ति के ऊपर एफआईआर लॉन्च करेंगे आईपीसी का सेक्शन 420 के तहत, यानी धोखाधड़ी फर्जीवाड़ा के तहत, तो पुलिस एफआईआर दर्ज करते ही उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर लेगी और जेल भेज देगी। साथ ही साथ यह समझौता योग्य भी अपराध है, यानी कि यदि आपका पैसा रिफंड नहीं कर रहा है या फिर आपको ज़मीन रजिस्ट्री नहीं कर रहा है, तो ऐसे परिस्थिति में यदि आप उस व्यक्ति को जेल भेजते हैं, उसके बाद यदि वो व्यक्ति आपसे समझौता करना चाहता है, केस ट्रायल में चल रहा है, इस बीच यदि वो समझौता करना चाहता है और आपका पैसा देना चाहता है या फिर वो ज़मीन लिखने को तैयार होता है, तो आप इस केस में समझौता करके मामला को खत्म कर सकते हैं। धोखाधड़ी का मुकदमा में यही लाभ है कि आप समझौता करके उस मुकदमा को रफा दफा कर सकते हैं। अब चलिए हम लोग बात कर लेते हैं, यदि आप कोई व्यक्ति को ज़मीन खरीदने के लिए पैसा दिए और आपके पास कोई भी सबूत नहीं है, ऐसे परिस्थिति में आप उस पैसा को कैसे वापस करेंगे। यदि आपके पास कोई सबूत नहीं है तो ऐसे में ये बात नहीं है कि आपका पैसा बुड़ जाएगा, फिर भी आपका पैसा निकलेगा। यहाँ पर आपको कुछ ज़्यादा मशक्कत करना पड़ेगा, लेकिन आपका पैसा हंड्रेड परसेंट ऊपर होगा। यदि आप कोई व्यक्ति को मौखिक पैसा देते हैं और आपके पास कोई भी लिखित दस्तावेज नहीं होता है, लिखित प्रूफ नहीं होता है कि आपने कब पैसा दिए और कितना पैसा दिए और क्यों दिए, तो ऐसे भी परिस्थिति में वो पैसा आपका डूबेगा नहीं, ऊपर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको काफ़ी मशक्क़त करना पड़ेगा। हालांकि यदि आप कोई व्यक्ति को पैसा देते हैं और इसका कोई भी एविडेंस आपके पास नहीं रहता है, सबूत नहीं रहता है कि आपने कितना पैसा दिए और कब दिए, तो ऐसे परिस्थिति में मैंने एक वीडियो इस टॉपिक पर बना दिया है कि आपको पैसा कैसे वापस करवाना है। उस वीडियो में पूरा प्रोसेस को मैंने बताया है कि आपको क्या-क्या करना है ताकि आपका पैसा आपको रिफंड मिल जाए। वो वीडियो इधर आ गया है, उस पर क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं।